काव्या एक नंबर की चुगलखोर औरत थी। जब देखो तब वो बस अपनी सास की बुराई करती रहती थी। क्या सच में काव्या की सास इतनी बुरी औरत थी या फिर काव्या लोगों की सिंपैथी लेने के लिए ऐसा करती थी? आइए देखते हैं। एक दिन की बात है।
बहू, पानी गरम कर दे, नहाना है। ठीक है माँ जी।
कुछ देर के बाद।
माँ जी, गरम पानी बाथरूम में रख दिया है, नहा लीजिए। बहू, पानी तो बहुत ज्यादा गरम है, अभी तो मैं जल जाती। सॉरी माँ जी।
वहीं शाम में कॉल पर।
पता है माँ, आज मेरी सास ने मुझे जला दिया। नहाने के लिए गर्म पानी मांगा और मैंने पानी दिया तो उसने मेरा हाथ उसमें डाल दिया और कहने लगी, कल मुही अगली बार से इतना गर्म पानी दिया तो तुझे उसी में डुबोकर मार डालूंगी। क्या ऐसा कहा तेरी सास ने? उस कलूटी की तो मैं जान ले लूं। नहीं माँ, गुस्सा मत कर, अब जैसी भी है मेरी सास है और यही मेरा घर है। बच्ची मेरी बच्ची, तू टेंशन न ले, मैं हूँ अभी। मैं रखती हूँ, माँ जी आ रही हैं।
वहीं शाम में कॉल पर।
पता है माँ, आज मेरी सास ने मुझे जला दिया। नहाने के लिए गर्म पानी मांगा और मैंने पानी दिया तो उसने मेरा हाथ उसमें डाल दिया और कहने लगी, कल मुही अगली बार से इतना गर्म पानी दिया तो तुझे उसी में डुबोकर मार डालूंगी। क्या ऐसा कहा तेरी सास ने? उस कलूटी की तो मैं जान ले लूं। नहीं माँ, गुस्सा मत कर, अब जैसी भी है मेरी सास है और यही मेरा घर है। बच्ची मेरी बच्ची, तू टेंशन न ले, मैं हूँ अभी। मैं रखती हूँ, माँ जी आ रही हैं। ना जाने मेरी बेटी कहाँ फंस गई।
वहीं शाम में कॉल पर।
पता है माँ, आज मेरी सास ने मुझे जला दिया। नहाने के लिए गर्म पानी मांगा और मैंने पानी दिया तो उसने मेरा हाथ उसमें डाल दिया और कहने लगी, कल मुही अगली बार से इतना गर्म पानी दिया तो तुझे उसी में डुबोकर मार डालूंगी। क्या ऐसा कहा तेरी सास ने? उस कलूटी की तो मैं जान ले लूं। नहीं माँ, गुस्सा मत कर, अब जैसी भी है मेरी सास है और यही मेरा घर है। बच्ची मेरी बच्ची, तू टेंशन न ले, मैं हूँ अभी। मैं रखती हूँ, माँ जी आ रही हैं। ना जाने मेरी बेटी कहाँ फंस गई।
ऐसे ही शाम के समय।
बहू ये ले चाय पी ले, मैंने तेरे लिए चाय बनाई है। सारा दिन काम करके थक जाती है ना, रेस्ट कर ले थोड़ा। थैंक यू माँ जी।
वहीं जब सास मंदिर चली जाती है।
तुझे पता है राधिका, मेरी सास बहुत जुल्मी है। कल चाय में मक्खी पड़ गई तो कहती है ये ले ये चाय पी ले। जब मैंने मना किया तो मुझे दो थप्पड़ मारा। कहती है चाय पत्ती और दूध फ्री में आता है क्या, और जबरन मुझे मक्खी मरी हुई चाय पिला दी। कितनी कमीनी है तेरी सास, भगवान करे कीड़े पड़े उसे। ऐसा मत कह, जैसी भी है मेरी सास है वो मेरी माँ जैसी है। कितनी कमीनी है तेरी सास, भगवान करे कीड़े पड़े उसे।
वहीं जब बहू बाजार से घर लौट रही होती है। वहीं जब सास मंदिर चली जाती है।
तुझे पता है राधिका, मेरी सास बहुत जुल्मी है।
कल चाय में मक्खी पड़ गई तो कहती है, ये ले, ये चाय पी ले। जब मैंने मना किया तो मुझे दो थप्पड़ मारा। कहती है, चाय पत्ती और दूध फ्री में आता है क्या? और जबरन मुझे मक्खी मरी हुई चाय पिला दी। कितनी कमीनी है तेरी सास, भगवान करे कीड़े पड़े उसे। ऐसा मत कह, जैसी भी है मेरी सास है वो, मेरी माँ जैसी है।
वहीं जब बहू बाजार से घर लौट रही होती है,
अरे बेटी, इतनी धूप में पैदल क्यों आ रही है? रिक्शा कर लेती ना। माँ जी कहती हैं, ऑटो का क्या पैसा तेरा बाप भरेगा? वैसे भी ऑटो से आऊँगी तो मोटी हो जाऊँगी, पैदल चलूँगी तो पतली रहूँगी, इनके घर का खाना जो खा जाती हूँ। अरे ऐसा मत कह बहू। ऐसा तो माँ जी कहती हैं आंटी, मैं तो बस बता रही हूँ। खैर अपने घर की मैं बुराई नहीं करती, मेरी सास बहुत अच्छी हैं। कितनी बेचारी है ये काव्या, इसे ही चुड़ैल जैसी सास देनी थी, भगवान ऐसी बहू सबको मिले। आंटी जी चलती हूँ, अभी बहुत काम करना है।
इस तरह काव्या हमेशा अपनी सास की बहुत बुराई करती है। वहीं उसकी सास हर समय अपनी बहू को आराम देती है और उसकी केयर करती है, बदले में उसे ये सब मिलता है। ऐसे ही दिन बीत रहे थे। एक दिन की बात है,
भगवान ये बुढ़िया मर क्यों नहीं जाती, नाक में दम किया है।
शाम के वक्त।
बहू आज मैंने पड़ोसन, तेरी माँ और सहेली सबको बुलाया है, घर में किटी रखी है। क्या बात कर रही हो माँ जी? हाँ। आज तो मैं गई।
वहीं शाम को जब सभी आती हैं तो सास को बहुत बुरा भला सुनाने लगती हैं।
ये किटी रखकर मेरी बेटी को आराम देने का दिखावा किया जा रहा है। हाँ, बेचारी मेरी बेटी, बहुत जुल्म किया है आपने इस पे समधन जी।
ऐसे ही सभी एक एक करके सास से शिकायतें करती है और काव्या की तरफदारी करती है। तब सास को पता चलता है कि काव्या उनके बारे में क्या कुछ नहीं कहती और उनका दिल बैठ जाता है।
बहू, तुझसे ये उम्मीद नहीं थी कि इतनी अच्छाई का सिला ये मिलेगा।
इसके बाद सास सच में बहू को घर से निकाल देती है और उसे सबक देती है कि अच्छे इंसान के साथ बुरा करोगे तो उसे बुरा बनते देर नहीं लगेगी।